गुड मॉर्निंग बच्चों जो मैंने ये वीडियो आपके पहरे डाला था कई बच्चों का कमेंट्स ऐसा है कि उनको ये अच्छ से एक्स्प्लेइन नहीं हो पा रहा है समझ नहीं आ पा रहा है कारण यही है बच्चों की आपने लेसन नहीं रिट किया है अगर लेसन हम प परिवार नियुक्त परिवार जहां परिवार में उसके अंतरगत करें हैं इसमें मानव परिष्तितिक और परिवार विज्ञान को संभगात मानव परिस्तिति के बारे में बताया परिवार विज्ञान क्या होता है उसके बारे में देखिए मानव परिस्तिति मानव परिस्तिति क्या है मानव परिस्तिति एक ऐसी विज्ञान है जिसके माध्यम से मानव के परियावन के साथ संबंध का अधियन किया जाता है अब क्या था तरी इसमें कि मानुप परिष्थिति ऐसा विज्याने जिसके अंदर क्या बात की जाती है मानुप के और परियावन बीच आपसस में जो संबन्द धे उसके बारे में अध्यन किया जाता है आगया समझ बहुतaci क्या होती हैं जो भी क्य्सक्राइब? हम संबन करते हैं बहुत है ना पैसे कमाना धनार्जन करना सामजिक किरिया है जो समाज से हमारे जो संबन बनते हैं वो किरिया है मनोवेग्यानिक जिस चीज को हम समझते हैं मैसूस करते हैं ठीके भावनात्मक इसमें आ तत्वों को अधिन किया जाता है इन सभी का सक्रिय सम्मन बच्चों किशोरों और व्यस्कों के साथ होता है ठीक है अब हमारा सम्मन किस-किस है बच्चे के साथ भी है किशोरों के व्यस्कों के सब के साथ है ठीक है तो क्या बात हो यह मानव परिस्तिती का मतला हो है परिवार इसष्यव आजयान करह विभूर है तो विभिन विशो इसका संब्न待 क्या है तो हम पार यह संभन का जीव सब्सक्राइब तो किसका संब्ने Randy come시 S provisions दिए जिसके अंदर साइज चीजों से हम परियावन के संब्द स्थापिक कर सकते हैं जीव बहु आयामी संब्द में दे सकते हैं प्रस्तुस अंधरव में जीव विज्ञान का आश्य है माना यह इसलिए मानो शब्द का शब्द पारिस्थिती शब्द के साथ जोड़ दिया गया ठीके अब हैं परिवार विग्यान के बात करेंगे हैं परिवार विग्यान का संबन्द व्यक्ति का उसके घर से समाज से परिवार से उनके संसादनों के संबन्द से हैं ठीके परिवार में बच्चों का पालन पोशन किया जाता है आपको पता है ताकि वे एक व्यस्क के रू इस विक्ष्टी की घूमी का को क्या माकद Vanessa कि या जाता है मतलब परिवार को सदेशन करता है बच्चे के विकास में इसमें सी आज के परियावन के मद्य पारसपरे क्रियाओं को भी समझा जा सकता है या उसकी परिस्तिती के साथ सह क्रियात्मक संबन बताता है इससे भौतिक मनोवेग्यानिक सामाजिक सांस्कृतिक और अर्थिक संसाधन समयलित होते हैं तो हमने पड़ा है परिवार विग्यान क्या है क्या क्या चीज इसमें शामिल है मानव परिस्तिती का आर्थ क्या है मानव परिस्तिती परिवार विग्यान में क्या संबने तो पहला प्रशन आपका बन के तयार हुआ है दूसरा प्रशन क्या है दूसरा प्रशन कह रहा है क्य इतना महत्यपूर्ण हैं जब हम लेसन पड़ते हैं तो यह सब चीज़ें हमें अच्छे से समझ में आ जाती हैं मैंने आपकी इसमें लेसन भी डाला हुआ है आप उसको भी देख सकते हो पढ़ सकते हो हाँ हम सहमत है कि किशोरवस्था एक व्यक्ति के लिए जीवन का निर्णायक मोड है किशोरवस्था एक ऐसा नाजुक मोड होता है जिसके दोरान किशोर अपनी सहमच का विकास करता है इस समय भोजन, अन्य संसाधन, कपड़े, पोशाक, संचार और आधी किशोरों के जीवन की मयत्पुन भूमी का निभाता है बाले अवस्था के पश्चात किशोरों का आगमवन होता है उम्र के इस पड़ाओं में व्यक्ति के चरित्र का निर्मान हो जाता है किशोर अवस्था के दोरान किशोर अपनी बारे में अधिक सोचना शुरू कर देता है मैं कौन हूँ, कौन सी बातें अन्य से मुझे भिन्न भनाती है इस अवस्था में हम स्रायम को परिभाशित करने की कोशिश करते है इस अवस्था में सही गलत का अंतर नहीं कर पाते हैं इस समय सकरत्मक सायोग की आवश्चक्ता होती है अब प्रश्ण में बच्चों यह चीज आ रही है कि जो किशोर अवस्था होती है वो बहुत ही नर्णायक मोड होता है समझ का मोड होता है हम क्या चीज समझ पा रहे हैं किस प्रकार उसको अपने आपको परिभाशित कर पा रहे हैं खुद को कितने गुणों का हमारा विकास हो गया है किस से हमारा सम्मंद बन चुके है हम कितना अर्जित कर चुके हैं यह सब इसके अंदर आ रहा है किशोरवस्ता बहुत ही महिमात्पुन भूमिका है आप जिस एज में हो बच्चों आपकी एज बहुत ही ज्यादा अच्छी एज है इसमें सब कुछ समझने की इच्छा जिग्यासा आपके साथ चलती रहती है अब तीसरी प्रेशन तो यह है उन सभी जानी मानी महिलाओं को बताएं सरोजनी नाइडू राचकुमारी अमरत कौर कमला देवी चटोपाधिया लेडेवेंट कौर ठीके जिनने संकल्पना है विश्विध्याले की रूप में महिलाओं की सिक्षा के रूप में कारे करने के लिए अपनी भूमी का निर्मेत की तो हमारे जो फर्स लेसन इसके तीनी प्रेशन थे वह मैंने आप लोगों को इसमें पहले भी मैंने डालतिया है लेकिन किसी बच्चों ने मुझे बताया है कि हमें इसमें थोड़ा अच्छ से समझ नहीं आया है तो प्रेशन समझने से पहले हमें लेसन को समझना आवश्यक होता है बच्चों ठीके